अस्सलाम वालेकुम, kitchen with Mehru में हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ Chicken Vegetable Spaghetti की रेसिपी। स्पैगेटी बहुत ज़्यादा शौक़ से खाई जाती है, बच्चे बड़े बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं और ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं। इस वीडियो में आपको मैं बहुत ही आसान तरीके से Chicken Vegetable Spaghetti की रेसिपी बताऊंगी। आइए इसे बनाने के लिए देखते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। चिकन बोनलेस मैंने लिया है 300 ग्राम, यानी एक पाव से थोड़ा सा ज़्यादा है। और चिकन को आपने इस तरह से लंबाई में बड़े बड़े पीसीस में काट लेना, बहुत ज़्यादा बड़े पीसीस में नहीं काटना, इस तरह से हमें लंबे लंबे स्ट्रिप्स में काट लेना है। स्पैगेटी मैंने ली है 250 ग्राम, मेरे पास 500 ग्राम का पैकेट था जिसमें से मैंने हाफ़ ले लिया और हाफ़ ही की मैं रेसिपी बना रही हूँ। 250 ग्राम मैंने ये स्पैगेटी ली है। चिकन को मैरिनेट करने के लिए हमें नमक चाहिए होगा हाफ़ टी स्पून। हाफ़ टी स्पून ही मैंने दड़ा मिर्च ली है। ज़ीरा पाउडर है हाफ़ टी स्पून, काली मिर्च पाउडर हाफ़ टी स्पून या हस्ब ज़ायका डालें। टू टेबल स्पून मैंने सफ़ेद सिरका लिया है और टू टेबल स्पून ही मैं सोया सॉस लूँगी। ऑयल हमें चाहिए होगा फोर टेबल स्पून या आप वन फोर कप ले लें। लहसुन मैंने लिया है मोटा क्रश किया हुआ हाफ़ टेबल स्पून। एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च ली थी, इसे मैंने इस तरह से लंबाई में पीसीस में काट लिया है। एक ही मैंने प्याज लिया था, इसे भी मैंने स्लाइसेस में काट लिया है। एक अदद टमाटर स्लाइस में कटा हुआ। टू टेबल स्पून भर के टोमेटो केचप लिया है, इसमें आप चिली गार्लिक सॉस भी डाल सकते हैं। टू टेबल स्पून मैंने भर के कॉर्नफ्लोर लिया है और ओरिगानो इसमें जाएगा हाफ़ टी स्पून। कॉर्नफ्लोर में पानी डालने के लिए मैंने लिया है टू से थ्री टेबल स्पून। अब मैं रेसिपी स्टार्ट करूंगी। सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करना है, इसके लिए मैं चिकन में डाल दूंगी नमक, दड़ा मिर्च, काली मिर्च पाउडर और ये ज़ीरा पाउडर। साथ ही इसमें सिरका और सोया सॉस डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद हमें इसे मैरिनेशन के लिए रख देना है तकरीबन आधे घंटे के लिए। इसे मैं कवर करके आधे घंटे के लिए साइड पे रख दूँगी। अब मैं पानी बॉईल कर लूँगी। पानी मैंने लिया है डेढ़ से दो लीटर। इसके बीच में मैंने हाफ़ टेबल स्पून नमक डाल दिया है और वन टेबल स्पून मैंने इसमें ऑयल डाला है। हाई फ्लेम पे इसे उबाल दिला देना है। जब उबाल आ जाए तो इसके बीच में स्पैगेटीज़ डाल दें। स्पैगेटीज़ कभी भी ठंडे पानी में नहीं डालें, आप चाहे मैक्रोनी बनाएं या स्पैगेटीज़ बनाएं, इसे आप कभी भी ठंडे पानी में नहीं डालें। थोड़ी देर बाद इसे इस तरह से मिक्स कर लें ताकि ये आपस में जुड़े नहीं।
आठ से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पे स्पैगेटीज़ को मैंने पका लिया, अच्छी तरह से पक गई हैं। अब इसे मैं छलनी में डाल दूंगी और ऊपर से ठंडा पानी गुजार लूँगी। इस तरह से चम्मच से मिक्स कर लें और इसके ऊपर वन टेबल स्पून ऑयल डाल दें और इसे दोबारा से मिक्स कर लें ताकि ये आपस में जुड़े नहीं। अब मैंने एक अदर अलग पैन लिया है, इसमें ऑयल डाल दिया है, लहसुन डाल दिया है। इसे मैं मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी और जब इस तरह से लहसुन का कलर आ जाए तो इसके बीच में मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल दें। चिकन का पानी खुश्क होने तक हमें इसे पका लेना है, फ्लेम मीडियम ही रखें। अब इस तरह से मिक्स करते हुए इसे मैं पका रही हूँ। इसका पानी खुश्क हो जाए तो इसके बीच में अब मैं वन फोर कप पानी डाल दूँगी और इसे तकरीबन कवर करके पाँच मिनट तक मैं पकने दूँगी ताकि चिकन अच्छे से गल जाए। तब तक मैं कॉर्नफ्लोर रेडी कर लूँगी। कॉर्नफ्लोर में अब मैं पानी डाल दूँगी टू से थ्री टेबल स्पून और अच्छी तरह इसे मिक्स कर लूँगी ताकि इसमें कोई लम्स बाकी ना रहे। अब इसे साइड पे रख दूँगी, चिकन चेक कर लूँगी। पाँच मिनट के बाद अब मैं चिकन को चेक कर लूँगी। चिकन अच्छे से पक चुका है और अब इसके बीच में मैं कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर तैयार करके जो रखा था वो डाल दूँगी। फ्लेम को लो कर दें, लो करके ही ये मिक्सचर ऐड करें। इसे अब मिक्स कर लें, थोड़ा सा इसे पका लें। पकाने के बाद अब इसके बीच में मैं केचप ऐड कर दूंगी। आप इसकी जगह पे चिली गार्लिक सॉस भी ऐड कर सकते हैं। दो से तीन मिनट तक इसे मैं पकाऊंगी मिक्स करते हुए। इसके बाद इसके बीच में मैं शिमला मिर्च डाल दूंगी लंबाई में कटी हुई और प्याज डाल दूंगी, साथ ही इसमें टमाटर ऐड कर दूंगी और अब इसे अच्छी तरह से मैं मिक्स करते हुए थोड़ा सा पका लूँगी। इस टाइम पे हमें ज़्यादा इन चीज़ों को पकाना नहीं है क्योंकि ये चीज़ें इसमें क्रंची ही अच्छी लगती हैं। आखिर में इसके अंदर डाल दूँगी ओरिगानो और इसे भी मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद अब इसमें मैं डाल दूँगी बॉइल्ड स्पैगेटी और अब इसे बहुत अच्छी तरह से इन तमाम चीज़ों में मिक्स कर लें। मज़ेदार चिकन वेजिटेबल झटपट रेडी हो गई है। अब मैं इसे डिश आउट कर लूँगी। गरम गरम Chicken Vegetable spaghetti बिल्कुल रेडी है। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है और बहुत ही टेस्टी बनी है। आज इस वीडियो में आपको मैंने बहुत ही आसान तरीके से Chicken Vegetable spaghetti की रेसिपी बताई है। इसे आप बहुत आसानी से कम वक्त में बना सकते हैं। ज़रूर घर पर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें ये वीडियो आपको कैसी लगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अल्लाह हाफिज़।